अगली खबर आ रहे हैं सागर से जहां तिली रोड इस्थित आमन मेरिस गार्डन में बुधवार रात आग लग गई आग की लप्ते उठती देख मौके पर रहगीरों की भीड जमा हो गई आज पास के लोगों ने तुरंद पुलिस और फायर फाइटर को सुचना दी जानकारी मिल दे ही गोपाल गंज थाना पुलिस घटना इस्थल पर पहुची वही फायर फाइटर ने मौके पर पहुचकर आग पर काबू पाने की मसकत सुरू की करीब दो घंटे की मसकत के बाद आग पर पूरी तरह से काबू पाया जा सका आग जनी में मैरिस गार्डन का सामान जला है जन्हान की कोई सुचना नहीं है आसपास के लोगों के अनुसार आमन मैरिस गार्डन के परिसर में डोम लगा हुआ था अचानक डोम में आग लग गई कुछ ही देर में आग ने विक्राल रूप ली लिया करीब 20 फिट उची लग्टे उटने लगी देखते ही देखते आग गार्डन परिसर में फैल गई आग कदुआ उटते देख आसपास के रहवासी छेतर में हरकम मच गया हलकी फायर फाइटर ने मौके पर पहुच कर आग पर काबू पा लिया आग जनी की घटना में मैरिस गार्डन का सामान जल कर राख हुआ है नुकसानी का आग लन किया जा रहा है वहीं आग लगने के कारण की जास भी की जारी है इतने सुन्दर सुन्दर के निह लाए दुलहन के रूप में चारचांद लगाए प्यार के रिष्टे को और कहर बनाए समदड़िया आभूशन का चादू है चाए समदड़िया आभूशन समदड़िया आभूशन